हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है Cook With Neeti में। तो आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही इजी ट्रिक से बहुत ही टेस्टी गाजर का हलवा। तो शुरू करते हैं इसको बनाना।
तो हम बना रहे हैं गाजर का हलवा। तो इसके लिए हमें लेनी है गाजर और उसको हमें अच्छे से वॉश करना है। उसको फिर हम छील लेंगे और छीलने के बाद हम उसमें कद्दूकस कर लेंगे अच्छे से। कद्दूकस करने के बाद हम उसे डालेंगे एक कढ़ाई में। तो मैंने गाजर को कस के कढ़ाई में डाल दिया है। यहाँ पे मैंने ली है तकरीबन 2 किलो गाजर है ये, जिसको मैंने अच्छे से छील के कद्दूकस कर लिया है। तो इसमें से थोड़ा सा हमारा छिलके भी निकल चुके हैं। सो गाइस, कम्प्लीटली मैंने 2 किलो ली हैं और उससे हमने कद्दूकस करके गाजर तैयार की हुई है। और अब हम इसमें डालेंगे शुगर। तो यहाँ पे शुगर ऐड कर देते हैं हम। तो मैंने यहाँ पे ½ kg sugar ले ली है और अगर आप मेज़र करें तो 2 कटोरी शुगर है ये। और इसको अब हम गैस पे रख के अच्छे से चला लेंगे। बहुत इजी ट्रिक है गाजर के हलवे बनाने की। पहले हमें बहुत टाइम लगता था हलवा बनाने में, एक अलग ट्रिक से कि हम दूध लेते थे, उसको गाढ़ा करते थे, उसमें फिर हम गाजर डालते थे, तो उसको चलाते रहते थे, बहुत समय लगता था। लेकिन एक शॉर्ट ट्रिक है कि हम पहले से ही खोया या मावा बना के अलग रख लेते हैं। आप चाहें तो उसको मार्केट से भी परचेज कर सकते हैं, बना बनाया भी आपको खोया मिल जाता है और आप उसको दूध से भी बना सकते हैं। अगर आपको मावा बनाने की recipe चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दूंगी, आप वहां से उसकी recipe देख सकते हैं। तो अभी हम इसमें शुगर ऐड कर दी है गाजर के साथ। अब ये थोड़ा सा पानी भी छोड़ेगी और जिससे हमारी गाजर अच्छे से गल जाएंगी। और अब इसमें हम साथ में डाल देते हैं दूध। तो यहाँ पे मैं 1 ग्लास डाल देती हूँ छोटा वाला दूध, क्वांटिटी में 200 ml। तो इसको अब हम अच्छे से चला लेते हैं और तब तक हमारी शुगर मेल्ट नहीं होती तब तक हम इसको एक एक मिनट में चलाएंगे ताकि नीचे से शुगर हमारी कढ़ाई में चिपके ना और अच्छे से मेल्ट हो जाए। ये देखिए 5 से 6 मिनट हुई हैं और हमारी जो शुगर है वो अच्छे से मेल्ट हो गई है और हमारी शुगर ने मेल्ट होने के साथ साथ गाजर में भी देखिए पानी छोड़ दिया ना। अब इसी पानी से हमारी गाजर जो है वो अच्छे से कुक हो जाएगी और हम इसको ऐसे ही कुक होने देंगे और बीच बीच में हम इसको 2-2 3-3 मिनट में एक बार इस तरीके से चला लेंगे। और जब तक ये सारा हमारा पानी और दूध इसमें अच्छे से कुक नहीं होता और ख़त्म नहीं होता, ये हम इसको पकने देंगे। जब ये हमारा बिल्कुल गाजर में पक के बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा ना, तब हम नेक्स्ट प्रोसेस शुरू करेंगे। फ़िलहाल हम इसको इसी तरीके से बीच बीच में चलाते हुए कुक होने देते हैं। तो आप देख रहे हैं ना, जो हमने इसमें मिल्क डाला था या शुगर डाली थी, वो जो उसने पानी छोड़ा था इसमें, वो सारा इसमें ड्राई हो गया है और हमारी जो गाजर थी वो अच्छे से कुक हो गई है। देख रहे हैं ना, बिल्कुल भी इसमें पानी नहीं है, ना दूध बचा है, सब कुछ ड्राई हो गया है। तो अब हम नेक्स्ट ले लेते हैं खोया या मावा, जिसको हम क्रम्बल करके डालेंगे। ये मैंने ½ kg लिया हुआ है, तो इसको आप इसमें डाल दें और अच्छे से हम इसको कर देंगे मिक्स। तो ये अच्छे से हमने अपना खोया सारा इसमें मिक्स कर लिया है। गैस की फ्लेम हमने बंद कर दी है और अब हम डाल देते हैं इसमें ड्राई फ्रूट्स। तो यहाँ पे आप कोई भी ड्राई फ्रूट जो आपको पसंद हो वो डाल दें। आप देख रहे हैं कलर भी बहुत अच्छा है, बिल्कुल हलवाई वाला कलर जो हमारे मार्केट से हम परचेज करते हैं ना हलवा, वही कलर है और बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। तो अब हम इसमें डाल देते हैं थोड़े से ड्राई फ्रूट्स। हम इसमें काजू, बादाम और साथ में डाल देते हैं थोड़े से पिस्ता और अच्छे से हम इसको कर लेते हैं मिक्स और गर्मा गर्म हम इसको करते हैं बाउल में सर्व। तो अब हमने बाउल में निकाल लिया है और अब हम यहाँ पे डाल देते हैं ऊपर से थोड़ा सा खोया या मावा डाल देते हैं। उसके बाद हम डालेंगे इसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट्स, काजू बादाम और साथ में हम ऐड कर देते हैं थोड़े से पिस्ते। वाह, बहुत ही टेस्टी और देखने में तो लाजवाब। तो हमारा गाजर का हलवा बिल्कुल परफेक्टली रेडी हो गया है, बिल्कुल मार्केट जैसा, बहुत ही टेस्टी है। बस आप इसको बनाएं और शुगर अगर आप कम खाना चाहते हैं तो आप इसमें कम भी डाल सकते हैं और ज़्यादा खाना चाहते हैं तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसको ज़्यादा भी करके डाल सकते हैं। तो आप इसको बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हैं। लेकिन जब आप खोया डालें तो गैस की फ्लेम को बंद कर दें और फिर आप इसमें मावा मिक्स कर सकते हैं।
तो ड्राई फ्रूट्स के साथ साथ कुछ लोग इसमें पीनट भी पसंद करते हैं, तो आप अगर चाहें तो थोड़ा और टेस्ट बढ़ाने के लिए पीनट को रोस्ट करके उसके छिलके ऊपर से रेड वाले होते हैं वो हटाकर आप उसमें वो भी डाल सकते हैं, वो भी बहुत अच्छे लगते हैं। ट्राई कीजिए एक बार। तो आपको गाजर की recipe हलवे की कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइए। लाइक शेयर करना ना भूलें वीडियो को, और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.